हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका मेरे से यूटूब चैनल टेक डिजिटल आरियन में तो फ्रेंट्स अगर आप IRCTC टिकट बुकिंग, रेल टिकट बुकिंग, फ्लाइट टिकट बुकिंग, होटल बुकिंग का काम करना चाहते हैं आप सभी के लिए बेस्ट जो है पोर्टल आ चुका है, लंच हो चुका है मार्केट में, जो बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुवीदा जनक और बहुत ही आसान और बिल्कुल फ्री अफ कोस्ट आपको मिलना वाला है, यहां तक कि IRCTC की आईडी भी आपके लिए फ्री अफ में लिए बुल्कुल डिवांडना करें, जो काम ही करने नहीं चाहते हैं को और फ्री अफ कोस्ट आइडी लेकर छोड़ना चाहते हैं, उन लोग के लिए कोई कंपटि covid नहीं देती है, कंपटिफ TH दी आप सर्विस पर काम करते हैं, तो फ्रेंज्स हम लोग travel union application जो launch हुआ है उसके बारे में बात करेंगे travel union application launch हुआ है ये S-PICE money के तरफ से जो S-PICE money ISTC की ID 24-22 रुपे ले रही थी उसको बिल्कुल free of cost करने का यहाँ पर काम कर रही है S-PICE money आप सभी को पता हुआ कि zero cost पर zero लागत पर अगर आप लेना चाहे तो हमसे contact कर सकते हैं description में मेरा वाट्रप नमबर मिल जाएगा उसके पहले आप से करूँगा request कि अगर आप इतक आप मेरे YouTube चैनल टीक डिजिटल आरेन को सस्क्राइब नहीं किए तो rate कलर की बटन को जबा कर चैनल को सस्क्राइब कर ले उसके बगल में जो बेल का बटन है उसको प्रेस करकर नोटिफिकेशन को ओन कर ले ताकि जब भी कोई लटेस्ट वीडियो डालू तो उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके फ्रेंट्स आपको आ जाना है अपने गूगल के प्ले जबाइटिंग मिल चुकी है और यह SPICE Money का ही यह एप दिया हुआ है इसको आपको डाउन्लूड कर ले ना उसके बाद से आपको अपना SPICE Money की ID और पासवोड डालकर ओपेंड कर ले ना है इसमें आपको कोई अलग से ID पासवोड नहीं डालना है क्योंकि SPICE Money का जो आपका username name होगा SDL करके वही ID और password डालकर आप यहाँ पर login हो जाएंगे, यह Spice Money का ही एक application है, जिसमें जो भी travel union का जो काम था, travel से related जो भी काम था, उसको अलग separate कर दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं इसमें जो है चार services आपको live है एक आपको train ticket है, उसके बाद से flight और उसके बाद से hotel और यहाँ पर bus ticket booking कर सकते हैं, यहाँ पर आप जैसे click करते हैं, flight पे flight पे book करते हैं, चैया hotel ticket पे book करते हैं, तो यहाँ पर देखेगा जैसे flight पे आप book करते हैं, तो यहाँ पर flight booking करने के लिए option open हो जाता है same as a condition आप होटल टिकट पर booking करते हैं तो यहाँ पर होटल का भी booking करने का option आ जाता है अब चलिए हम लोग देख लेते हैं इसी तरीका सा आप बस टिकट का भी booking कर सकते हैं जैसे हम लोग 10 IRCTC पर click करते हैं क्योंकि मार्केट मा भी IRCTC का जो प्राइस है दूसरी कंपनिया जो आपको बहुत ही महांगा दे रही है यहाँ तक कि किसी भी कंपनी का यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेवल यूनियन का जो चार्ज है बिकॉम IRCTC जस्ट 1199 रूपीज जिससे आप अर्न कर सकते हैं 10 जरपय पर मंत के आसपास अब यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पर आप डैस्पोर्ट में ही दिख रहा होगा कि SPICE मनी IRCTC 1199 with 100% refundable scheme यानि 100% refundable है जो आपको 1199 रूपीज लग रहा है वो 100% refundable हो जाएंगे क्या रहेगा इसकीम सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं IRCTC के ID कौन ले सकता है तो यहाँ पर जो इजलिबिल्टी क्रिटेरिया है वो देख सकते हैं कि आपके पास valid एक pen card होना च चाहिए और आपका mobile number या email ID IRCTC पर registered नहीं होना चाहिए अगर आपका registered है तो आपका अपना दूसरे email ID और अपना mobile number के through यहाँ पर आपको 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 करना है तो by IRCTC पर click करना है जैसे ही by IRCTC पर click करते हैं तो यहाँ पर आपका अगर ऐसा option दिखाता है अगर raid हो जाता है अगर यहाँ पर green लगा हुआ है यानि कि आपका IRCTC में registration नहीं हुआ है तो आप उसी number और उसी email ID का use करें जो IRCTC में registered नहीं हुआ है अब चलिए हम लोग जान लेते हैं कि यहाँ पर आप IRCTC के अगर आप activate करते हैं तो यहाँ पर आपका charge जो लगता है वो लगता है 1199 अब इसका जो है refundable का क्या process है तो 1199 आपके refundable हो जाते हैं अगर आप work करते हैं तो मैंने वीडियो को शुरुआत में ही बताया हुआ था कि अगर आप लग काम करने वाले user है तभी आपके लिए free of cost देती है company 1199 अगर आप per month 30 PNR यानि 30 Ticket 30 booking करते हैं तो आपका जो है डेर 9090 परते एक month आपको refundable होना इस्टार्ट हो जाएगा डेर शर्पिया पर month आपका refundable होगा आपके wallet में ही credit हो जाएगा जैसे spice money ने अपना ATM पर cashback दिया था same as active condition आपको spice money IRCTC पे मातर 1199 रपय में आपको refundable amount आपको 1199 कर देगी और यहाँ पर डेर शर्पिया पर month आपको refundable के हिसाब से मिल जाएगा लेकिन उसके लिए time and condition यह यह कि आप जो है minimum 30 PNR आपको per month activate करना होगा तो जो लोग 30 PNR करेंगे उनका 1199 refundable आज आएगा अगर जो लोग 30 PNR नहीं करते हैं तो उनका समझे के 1199 कंपनी के तरफ से charge रख लिया जाएगा तो अगर आप IRCTC और 37 travel union का अलग से application साथी साथ बेहतर शुरुविधा लेना चाहते हैं तो आप SPICE money की ID हमसे ले सकते हैं SPICE money की ID बिल्कुल free of cost मिल जाएगा अगर आप SPICE money की ID पहले से use कर रहे हैं तो आप यहाँ पर अपना registration और payment करकर आप अपना ID IRCTC activate करा सकते हैं इसमें minimum 3 day से 7 days का time लग जात हैं और आप इस application में अपना बहुत easily smoothly काम कर सकते हैं साथी साथ अगर travel union बनते हैं तो आपका DMT का charger वो free हो जाता है जितना का आप travel union का billing करते हैं यानि travel union का आप business करते हैं उसके लिए मैं separate video बना दूँगा उसके लिए चैनल को subscribe कर लिए वीडियो को like कर दिए और अपने द कर दिए अपने दुस्तों में भी share कर दिए अगर आप Spice Money के साथ जूड़ना चाहते हैं या अभी तक नहीं जूड़े हैं तो आप हमको दिए गया WhatsApp नमर पर आप अपने डॉक्मेंट वाट्षप कर सकते हैं आपको Spice Money की login ID बिल्कुल free of cost बना दी जाएगी मिलते हैं किसी नए वीडियो में तब तक 11 ऐस टेक गुडबाय थांक्यू